लीची जैसे मिठास भरे खुबसूरत फल में कई कीट रोगों का प्रकोप देखने को मिलता है लेकिन आम तोर पर हमारे शेत्र में रोग ब्याधियों में से करीब 3-4 रोग और कीटों में भी तकरीबं 3-4 कीटों का प्रकोप अधिक देखने को मिलता है तो चलिए लेते हैं पूरी जानकारी कि इन रोबों और कीटों से लीचियों का बचाओ कैसे करें यू तो लीची के मिठास कई कीटों को आकरशित करती हैं परामतोर पर लीची में लगने वाले तीन कीट हैं लीची माइट फल एवं वीज बेधक और पत्ती काटने वाला सुन्डी आईए अब इन तीनों कीटों के बारे में करीब से जानते हैं लीची माइट इस सुक्ष्म कीट द्वारा रस चूसने पर पत्तियां सिकुड जाती हैं और उनकी निचली सता पर लाल मक्मली गढ़्धा बन जाता है कीट से ग्रसित पत्तियां मिलकर आपस में गुच्छा बना लेती हैं जिससे प्रभावित टहनियों में पुष्पन एवं फलन नहीं या कम होता है लीची मकडी अत्यांत सुक्ष्म होती हैं जिनके बलनाकार सफेद और चमकीले रंग के होते हैं कीट के नवजात एवं वयस्क दोनों कोमल पत्तियों की निचली सता टहनी एवं पुष्प वरिंत से चिपक कर लगातार रस चूसते रहते हैं लीची माइट के रोगधाम के लिए जून में फलों की दुडाई के उपरांत इवं दिसंबर जनवरी में प्रभावित टहनियों को कुछ स्वस्त हिस्सों के साथ सावधानी पूर्वक काट कर जला देना चाहिए इसके अलावा डाइपोफॉल 3 मिलिलिटर प्रति लिजर पानी के घोल का पहला चड़काव सितंबर ऑक्टूवर एवं दूसरा चड़काव फरवरी में करना चाहिए ध्यान रहे कि फल तोड़ने के 15 दिन पहले से ही कीट नाश्रक का प्रयोग बंद कर देना चाहिए लीची उत्पादकों के लिए एक प्रमुख समस्या बन गया है फल एवं बीज बेधक कीट इसका अकरमन अमोमन मई के अंत में शुरू हो जाता है लेकिन बरसाथ होने पर यह बड़ी तेजी से फैल जाता है आपने जरूर गौर किया होगा एक फल में एक ही सुंडी रहती है जो डंटल के बिलकुल नीचे पाई जाती है यह अपने विष्ठा फल के अंदर जमा देते हैं जिन फलों पर इस कीट का प्रकोप हो जाता है उनमें डंटल के पास छीलने से गूदे के रंग के यानि सफेद कीडे दिखाई पड़ते हैं इसके रोप्थाम के लिए टाइकोग्रामा चिलोनिस परभक्षी 50 अंडे प्रती हेक्टेर की दर से बोर निकलने के बाद मार्श के प्रथम सप्ताह में एवं फेरोमें ट्रैप 15 प्रती हेक्टेर की दर से विरिक्ष की मध्य उचाई पर प्रयोग करना चाहिए इसके अलावा जब लीची के फल मटर के दाने के आकार के हो जाए तो पहला कीटनाशी छुड़काव करबारिल 50 डवलूपी 2 ग्राम प्रती लिटर पानी में मिला कर प्रयोग करना चाहिए इसके बाद दूसरा कीटनाशी शुड़काव फल पकने के 15 से 20 दिन पहले साइपरमेतरिन 10 EC 2 मिलिलिटर या साइपरमेतरिन 25 EC 3 मिलिलिटर प्रती 10 लिटर पानी में घोल कर उप्योग करना चाहिए इसके अलावा इमीडा क्लोप्रिड 17.8 SL 0.5 मिलिलिटर प्रती लिटर या क्लोरो पाईरिफोस 20 EC 1.5-2 मिलिलिटर प्रती लिटर पानी में घोल कर प्रयोग करना चाहिए इन कीटों को जानने के बाद आईए अब लीची में लगने वाले प्रमुख रोग जुलसा के बारे में जानते हैं इस रोग के लक्षन फलों पर दिखाई पड़ते हैं रोग के संक्रवन की शुरवात फल पकने के लगभग 15 से 20 दिन पहले होती है पर कभी-कभी लक्षन फल तुड़ाई के बाद भी दिखाई पड़ते हैं फलों के छिलकों पर छोटे-छोटे गहरे भूरे रंग के धब्बे दिखाई पड़ते हैं जो आगे चलकर एक दूसरे से मिलकर काले और बड़े आकार के धबों में बदल जाते हैं इस रोग की तिवरता अधिक होने पर काले धबों का फैलाव फल के छिलकों पर आधे हिस्से तक हो जाता है उच्च तापक्रम एवं आधरता रहने पर रोग का संक्रमन और फैलाव काफी तेजी से होता है यही कारण है कि इस रोग से प्रभावित फलों का बाजार मुल काफी गिर जाता है इस रोग से बचाओ के लिए कॉपर ऑक्सिक्लोराइट 2 ग्राम प्रति लिटर पानी के दर से घोल बना कर छुड़काओ करना चाहिए अगर रोग की दिव्रता जादा हो तो रोग थाम के लिए कारबेंडाजिम 50% WP या क्लोरो थैलोनिल 75% WP 2 ग्राम प्रति लिटर पानी के दर से घोल बना कर छुड़काओ करना चाहिए